हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rajasthan history official YouTube channel पर। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा जो टॉपिक रहने वाला है वो है जो बार बार रिपीटेड क्वेश्चन है, वही इस वीडियो में कवर करने वाले हैं राजस्थान की विभिन्न परीक्षाओं में। फर्स्ट हमारा क्वेश्चन है, राणा हमीरदेव का संबंध कहाँ से है? तो ये रणथंभौर से है और ये वन रक्षक में पूछा गया है 2013 में। अगला हमारा क्वेश्चन है, राणा पुंजा किस राजा का सेनापति था? तो महाराणा प्रताप का, और ये Rajasthan police 2014 में पूछा गया क्वेश्चन है। वहीं बात करें अगले क्वेश्चन की, राणा राज सिंह यानी जो मेवाड़ के थे उनके समकालीन कौन था? तो मुगल शासक औरंगजेब था और ये सेकेंड ग्रेड 2013 में पूछा गया है। अगला हमारा क्वेश्चन है, राणा सांगा और बाबर के मध्य खानवा का युद्ध किस वर्ष हुआ? तो पंद्रह में। तो ये भी पटवारी 2013 में पूछे गए सारे क्वेश्चन है फ्रेंड्स जो मोस्ट रिपीटेड है, जिससे आप लोगों को लेवल का पता चल जाएगा। वहीं बात करें अगले क्वेश्चन की, राणा सांगा ने किस युद्ध में इब्राहिम लोदी को पराजित कर बूंदी राज्य पर अधिकार किया था? तो ये खातौली का युद्ध है और ये भी थर्ड ग्रेड 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। वहीं बात करें अगले क्वेश्चन की, रानी पद्मिनी है वो किस शासक की पत्नी थी? तो राणा रतन सिंह, और ये भी थर्ड ग्रेड 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला हमारा क्वेश्चन है, लगभग तीन सौ इक्कीस से एक सौ चौरासी ईसा पूर्व राजस्थान किस जो है शानदार साम्राज्य का हिस्सा था? तो ये मौर्य साम्राज्य का, और ये R S R T C L D C दो हज़ार तेरह में पूछा गया क्वेश्चन है। वही बात करें अगले क्वेश्चन की, लॉर्ड लेक ने किस किले पर दो बार आक्रमण किया लेकिन इसे जो है जीत नहीं पाया? तो ये लोहागढ़ पर। ध्यान रखना, सारे मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है फ्रेंड्स। वही अगला हमारा क्वेश्चन है, लोंगोवाला की लड़ाई किस जिले में हुई? तो ये जैसलमेर में हुई थी, तो ध्यान रखेंगे आप। अगला हमारा क्वेश्चन है, लोक देवता भरतहरि जी संन्यास लेने से पूर्व किस राज्य के जो है शासक थे? तो ये उज्जैन के, तो ध्यान रखेंगे आप। अगला हमारा क्वेश्चन है, वह अंग्रेज कप्तान कौन था जिसका शव है आउवा के किले के बाहर लटका दिया गया? तो मेक मोशन था, और ये कृषि अधिकारी 2013 में पूछा गया। वहीं अगला हमारा क्वेश्चन है, वह कौन सा राज्य था जिसने कभी भी मुगलों के विरुद्ध मेवाड़ के महाराणा प्रताप से जो है संधि नहीं की? तो ये जोधपुर। अगला हमारा क्वेश्चन है, वह विद्वान जो गुहिलों की जो है ब्राह्मण उत्पत्ति के सिद्धांत के जो है विरुद्ध है? तो ये गौरीशंकर हीराचंद ओझा है, ध्यान रखेंगे आप। अगला हमारा क्वेश्चन है, वागड़ का गांधी किसे कहा जाता है? तो ये भोगीलाल पांड्या को, और ये भी थर्ड ग्रेड शिक्षक की भर्ती में पूछा गया क्वेश्चन है। वहीं बात करें विदेशी हमलावर मोहम्मद गोरी के खिलाफ बहादुरी के साथ किसने लड़ाई लड़ी और ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन की जो है पहली लड़ाई में उसे हराया? तो ये पृथ्वीराज चौहान था, और ये ध्यान रखना ये थर्ड ग्रेड और जो है R S R T C L D C दो हज़ार तेरह में पूछे गए क्वेश्चन है। वहीं बात करें विराटनगर है वो किस जनपद की राजधानी था? तो ये मत्स्य जनपद की, और ये बी एस टी सी दो हज़ार चौदह में पूछा गया क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन की बात करें विराटनगर या बैराट सभ्यता किस जिले में स्थित है? तो ये जयपुर में है। अगला हमारा क्वेश्चन है, शाकंभरी के आसपास उदय होने वाला राजपूत वंश कौन सा? तो चाहमान या चौहान वंश था, और ये भी थर्ड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। वहीं बात करें अगले क्वेश्चन की, जो है शाहजहां के पुत्रों में हुए उत्तराधिकार युद्ध में औरंगजेब ने मेवाड़ के किस महाराणा से जो है सहयोग जो है प्राप्त करने का प्रयास किया था? तो राज सिंह से, ध्यान रखेंगे आप। अगला हमारा क्वेश्चन है, सिवी जनपद का उल्लेख जो है सर्वप्रथम जो इसका स्रोत, तो ये सिक्कों से, ध्यान रखना।
अगला हमारा क्वेश्चन है, तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आ रहा है तो please Rajasthan history official YouTube channel को अभी जो अपने परिवार का हिस्सा बना लो और लाइक इस वीडियो को और शेयर करके जो है सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं। वहीं अगर आप राजस्थान में किसी भी जो है एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको राजस्थान जिला दर्शन पढ़ना पड़ेगा। तो तैंतीस जिलों की जो है एक प्ले लिस्ट मिल जाएगी आपको इस चैनल पर, वहाँ पर जाकर आप जिलों का भी अध्ययन कर सकते हैं। वहीं आपको जो है टेलीग्राम पर जो है हमारे pdf नोट्स भी मिल जाएंगे, जिसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में है। वहीं अगर आप जो है कोई भी बुक जो है परचेस करना चाहते हैं राजस्थान में किसी भी एग्जाम के लिए, तो आपको बीएसटीसी की और जो है रीट की और Rajasthan police patwari और मोटिवेशनल बुक्स, उनकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, तो वहाँ पर आप क्लिक करके कोई भी बुक भी परचेस कर सकते हैं। वहीं बात करें अगला हमारा क्वेश्चन है, संगीत ज्ञान के कारण कुंभा को किस की उपाधि प्राप्त हुई? तो ये अभिनव भरताचार्य की, और ये भी सहायक कृषि अधिकारी 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला हमारा क्वेश्चन है, संत सभा के संस्थापक कौन थे? तो ये गोविंद गुरु थे और ये थर्ड ग्रेड 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। वहीं बात करें अगले क्वेश्चन की, सर उम्मेद सिंह कौन था? तो ये जोधपुर के महाराजा थे और ये भी एलडीसी 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। वहीं बात करें अगले क्वेश्चन की, सरिस्का में स्थित कांकनवाड़ी का किला किस घटना के लिए प्रसिद्ध है? तो औरंगजेब द्वारा अपने बड़े भाई जो है दारा शिकोह को कैद रखने के लिए ये जो है किला प्रसिद्ध है। अगला हमारा क्वेश्चन है, सांबर झील का निर्माता कौन था? तो ये वासुदेव था और ये भी वन रक्षक में पूछा गया क्वेश्चन है। वहीं बात करें सागरमल गोपा का संबंध किस रियासत से था? तो ये जैसलमेर था, जैसलमेर से था और ध्यान रखना ये जैसलमेर में ही इनका जो है जन्म हुआ था और ये Rajasthan police 2014 में पूछा गया क्वेश्चन है। और सागरमल गोपा ने दो महत्वपूर्ण बुकें भी लिखी थी, जैसलमेर में गुंडा राज और आज़ादी के दीवाने, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। वहीं बात करें साधु सीताराम द्वारा जो है दास किस कृषक आंदोलन से संबंधित थे? तो ये बिजोलिया किसान आंदोलन से थे और जो है साधु सीताराम दास के आग्रह पर ही बिजोलिया जो किसान आंदोलन था उससे जो है विजय सिंह पथिक 1916 में जुड़े थे। वहीं अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि सालम सिंह की हवेली कहाँ पर स्थित है? तो सालिम सिंह की हवेली और पटवों की हवेली, नथमल की हवेली, ये सारी जैसलमेर में है और जैसलमेर को जो है हवेलियों का नगर भी कहा जाता है। वहीं बात करें सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष राजस्थान में कहाँ से प्राप्त होते हैं? तो कालीबंगा हनुमानगढ़ से, लेकिन अगर नदी पूछ ले तो घग्गर नदी के किनारे ये सभ्यता विकसित हुई थी। वहीं बात करें सिरोही का राजस्थान में विलय कितने चरणों में हुआ था? तो ये दो चरणों में पूर्ण हुआ था। ध्यान रखना माउंट आबू को अलग से मिलाया गया था और सिरोही आबू देलवाड़ा को अलग से। वहीं बात करें जो सिसोदिया वंश का संस्थापक तो राणा हमीर को माना जाता है और ये ध्यान रखना थर्ड ग्रेड 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। वहीं बात करें अगले क्वेश्चन की, स्वतंत्रता के समय राजस्थान में अंग्रेज शासित प्रदेश कौन सा था? तो ये अजमेर था, ध्यान रखेंगे आप। अगला हमारा क्वेश्चन है, तो फ्रेंड्स ये भी 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला हमारा क्वेश्चन है, स्वतंत्रता प्राप्ति के समय राजस्थान में कितनी रियासतें थी? तो ये उन्नीस रियासतें थी, ध्यान रखना, और तीन ठिकाने थे जो कुशलगढ़ लावा आपने नाम सुना होगा इनका, नीमराणा। वहीं बात करें स्वतंत्रता सेनानी सावित्री देवी भाटी, यह किस राज्य से संबंधित थी? तो ये जोधपुर से थी। किससे? जोधपुर से। और BSTC 2013 में 14 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है और सेलेक्टिव है। तो फ्रेंड्स अभी वीडियो को लाइक कर दो यार। वहीं बात करें अगले क्वेश्चन की, हरकाबाई कौन थी? तो ये कछुआ राजकुमारी थी हरकाबाई, और इससे जो है अकबर ने विवाह किया था पंद्रह सौ बासठ में, और ये प्रथम मुगल और राजपूत विवाह था। वहीं बात करें हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया था? तो पंद्रह सौ छिहत्तर में, और ये भी आपको पता है किन के मध्य लड़ा गया था, लेकिन ये जो थर्ड ग्रेड से जो टीचर की भर्ती है 2014 में पूछ लिया था। वहीं बात करें हल्दी घाटी किस जिले में स्थित है? तो राजसमंद में, और ये भी थर्ड ग्रेड 2013 में पूछे गए क्वेश्चन है। वहीं बात करें अगले क्वेश्चन की, हल्दी घाटी युद्ध के बाद महाराणा प्रताप ने किसे अपनी राजधानी बनाया था? तो ये भी आपको पता है कि चावंड को महाराणा प्रताप ने अपनी राजधानी बनाया था हल्दी घाटी युद्ध के बाद। अगला हमारा क्वेश्चन है, राजस्थान के किस शासक को जो है राय पिथौरा के नाम से जाना जाता है? तो ये पृथ्वीराज थर्ड को जाना जाता है, और ये भी कांस्टेबल खनिज विभाग 2013 में पूछ लिया था। ध्यान रखना ये पृथ्वीराज जो थर्ड थे इनको दो उपाधियां थी, एक तो राय पिथौरा है, एक दल पंगुल, तो इन दो नामों से भी जाना जाता था इनको। वहीं बात करें अगले क्वेश्चन की, राजस्थान के भौगोलिक क्षेत्र को किस वर्ष राजस्थान का नाम दिया गया? तो 26 जनवरी 1950 को विधिवत रूप से जो है इसे राजस्थान नाम संवैधानिक रूप से मिल गया था। वहीं बात करें अगले क्वेश्चन की, राजस्थान के स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान गिरफ्तार होने वाले राजस्थान की पहली महिला कौन थी? तो ये अंजना देवी चौधरी थी, और ये भी अध्यापक सेकेंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। वहीं बात करें अगला क्वेश्चन, राजस्थान जाट क्षत्रिय सभा की स्थापना कब हुई? तो 1931 में मानी जाती है। वहीं बात करें अगले क्वेश्चन की, राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है? तो 30 मार्च में, और ये भी थर्ड ग्रेड 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। वहीं बात करें राजस्थान निर्माण की प्रक्रिया कब पूर्ण हुई थी? तो 1 नवंबर 1956 को, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। वहीं बात करें अगले क्वेश्चन की, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन का जो है विद्रोह है वो कहाँ से शुरू हुआ था? तो नसीराबाद से। कब हुआ था? 28 मई अठारह सौ सत्तावन को, और ये भी जो है थर्ड ग्रेड में पूछ लिया गया क्वेश्चन है। वहीं बात करें राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन का जो विप्लव सर्वप्रथम कहाँ से प्रारंभ हुआ था? तो नसीराबाद में, और ये भी BSTC में रिपीटेड क्वेश्चन है। वहीं बात करें अगले क्वेश्चन की, राजस्थान में इंडो ग्रीक सिक्के मुख्यतः कहाँ से मिले हैं? तो बैराठ और सांभर से। आगे हमारा क्वेश्चन है, राजस्थान में किस स्थल पर जो है हल से जुते हुए खेतों के जो प्राचीनतम साक्ष्य मिलते हैं? तो ये कालीबंगा से मिलते हैं, आप लोगों को भी पता है। और तो ये फ्रेंड्स आज के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है 50-60 क्वेश्चन थे, मैंने आपको कवर किया है। कोई भी सवाल या सुझाव है तो बेझिझक मुझे कमेंट करके लिख सकते हैं। बाकी आपको कोई भी जो है स्पेशल कोर्स के लिए बुक्स परचेस करनी है तो आपको लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दी गई। बाकी टेलीग्राम के लिंक भी आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। बाकी राजस्थान जिला दर्शन प्लेलिस्ट में प्लीज़ एक बार विजिट करके देखिए, आपको सारा मैटर पसंद आएगा। बाकी पढ़ते रहिए, सेफ रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।